दोस्तों अब आप लोग लोन लेके टेंशन फ्री हो जाओ। अगर आप डिफॉल्टर हो गए हो तो टेंशन फ्री हो जाओ, कोई भी दिक्कत यहाँ पर होने वाला नहीं है। आप लोगों के मन के अंदर जो भी डर है इस वीडियो के अंदर आप लोगों को सारा कुछ जो है क्लियर कर देने वाला हूं, कोई भी डर रहने वाला नहीं है, क्योंकि आरबीआई का कुछ गाइडलाइंस है जो कि आप लोगों को इस वीडियो के थ्रू बताने वाला हूं, जो कि आप लोगों को जानना जरूरी है। अगर आप लोग ये सही तरीके से जान लेते हो ना तो आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। अगर आप लोग इसको स्किप करोगे, आप लोगों को ये जो भी गाइडलाइंस आप लोगों को बताने वाला हूं जो कि आरबीआई ने बताया है, मैं खुद से नहीं बनाया इसको, आरबीआई के गाइडलाइंस है जो कि आप लोगों को जानना जरूरी है। वो क्या है जो कि नया गाइडलाइंस आया है 2024 में, और ये जो है आप लोगों का जिंदगी जो है बहुत ज्यादा आसान कर देगा, आप लोगों को परेशानियां से जो है छुटकारा मिलने में आसानी होगा। तो आप लोगों को वीडियो पूरा एंड तक देखना है बिना स्किप किए हुए, तभी आप लोगों को सही तरीके का जानकारी मिलेगा। अगर आप लोग नए हो, अभी तक सब्सक्राइब बटन प्रेस नहीं किए हो तो सभी से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करें। इससे क्या होगा, जो भी लोन रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा इंस्टेंटली आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। तो चलिए मैं अपने फोन के स्क्रीन पे चलता हूं और आप लोगों को वो गाइडलाइंस दिखा देता हूं, कौन सा कौन सा गाइडलाइंस आया है जो कि 2024 में अप्लाई हुआ है और आप लोगों के लिए कितना ये फायदेमंद होने वाला है वो भी आप लोगों को बता दूंगा, एक एक करके समझाऊंगा। तो वीडियो में बने रहिए दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग स्क्रीनशॉट में देख पा रहे हो, यहाँ पर कुछ गाइडलाइंस है जिसको मैंने फिल्टर आउट किया है और मैंने एक फॉर्मेट पे लिख के रखे हैं ताकि आप लोगों को समझाने में आसानी हो और आप लोगों को समझने भी आसानी हो, ठीक है। तो आप लोगों को मैं टोटल समझाऊंगा कि कितना मैंने पॉइंट्स जो है 15 पॉइंट्स यहाँ पर अलग अलग करके रखे हुए हैं। एक एक करके मैं आप लोगों को समझाऊंगा क्या क्या यहाँ पर पॉइंट्स लाया है, क्या क्या आप लोगों को समझना है। अगर ये जान लेते हो तो आप लोगों को कोई भी माइकलाल आप लोगों का कोई भी आप लोगों को परेशान नहीं कर सकता, हैरेसमेंट नहीं कर सकता। आज से अभी से ये वीडियो देखने के बाद आप लोगों के मन के अंदर जो भी डर है टोटली खत्म हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ये मेरा वादा है, ठीक है। तो सबसे पहला जो यहां पर आप लोगों को पॉइंट देखने को मिल रहा है जो कि लिखा है recovery calls time 8 AM to 7 PM। Recovery call का जो भी टाइम है जो कि आरबीआई ने यहां पर बना के रखे हैं रूल्स की, सुबह को 8 बजे से शाम के 7 बजे के बीच में ही कॉल कर सकता है। उसके अलावा अगर बाद में कॉल करता है तो वो कॉल नहीं कर सकता, ठीक है, वो उल्लंघन होगा आरबीआई के गाइडलाइंस। बाद में आप लोगों को सारा कुछ समझाऊंगा, करता कुछ नहीं है ये लोग, लेकिन मैं आप लोगों को गाइडलाइंस बता देता हूं, उसके बाद आप लोगों को सॉल्यूशन भी बता दूंगा। अगर ये इस तरीके की चीजें फॉलो नहीं करते तो आपको करना क्या है, ठीक है। उसके बाद का जो 2 नंबर का जो यहाँ पर सेकंड जो प्रोसेस है, वो मतलब सेकंड जो पॉइंट है यहाँ पर, उसमें लिखा है टेक आईडी ड्यूरिंग कॉल्स। अगर मानो कॉल करता है कोई भी रिकवरी एजेंट्स आपको कॉल करने के टाइम में आप लोगों को धमकी दे रहे, कुछ भी करे, आप लोगों ने फोन उठा लिया गलती से, ठीक है, यहां पर आप लोगों को उनका आईडी मांगना है, आईडी कार्ड का नंबर मांगना है, ठीक है। आपका आईडी कार्ड बताओ, आपका आईडी कार्ड का नंबर बताओ, वो कभी भी नहीं बताएगा, ठीक है, वो बताएगा ही नहीं, क्योंकि उनको पता है कि मैं नाम बोलूंगा, झूठ मूठ का नाम बता दूंगा, कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन आईडी बताऊंगा अगर कोई भी दिक्कत होता है तो मेरा नौकरी चला जाएगा, तो वो आईडी कभी नहीं यहां पर बोलेगा, ठीक है।
3 नंबर जो पॉइंट है, थर्ड पॉइंट का क्या है यहाँ पर, they can't misbehave with borrowers. किसी भी बोरोवर के साथ कोई भी मिसबिहेव नहीं कर सकता, मतलब गलत सलत तरीके से बात नहीं कर सकता, लेकिन ये लोग करता है। क्यों करता है मैं आप लोगों को बता दूं, क्योंकि इन लोगों को ये थॉट है भाई इलीगल वे में हम चलेंगे तो इनको जल्द से जल्द जो है पैसा जो है हम निकाल सकते हैं इनसे, ठीक है। लेकिन ये गाइडलाइंस जारी हुआ है, इसमें आप लोगों को फायदा होने वाला है। अगर कुछ गलत करता है तो आप लोगों को पता है करना क्या है, वो मैं बता दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, एक एक करके मैं बता दूंगा। अब जो चौथा पॉइंट है वो क्या है, एक बार अगर मानो यहाँ पर call one call answer then no calls for the same day. अगर मानो कोई भी एजेंट आपको कॉल कर रहा है, आपने फोन उठा लिया, फोन उठाकर आपने बात कर लिया, बात करने के बाद अगर मानो आप उनको बता दिए कि आपका प्रॉब्लम क्या है, तो दोबारा आपके उस नंबर पे कॉल उस दिन के लिए नहीं आएगा कि को बार बार जो भी है आपका नंबर फॉरवर्ड कर रहा है, किसी और को दे रहा है और बार बार जो है एक ही चीज पूछ रहा है, ऐसा कर नहीं सकता। आरबीआई का गाइडलाइंस ये है, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ पॉइंट जो है, रिकवरी एजेंट्स का DRA licence must with valid ID. DRA मतलब होता है डेप्ट रिकवरी सर्टिफिकेट या फिर डेप्ट रिकवरी एजेंट्स बोला जाता है इनको। तो ये डेप्ट रिकवरी लाइसेंस जो है, सर्टिफिकेट जो है, ये इन लोगों के पास होना चाहिए, तभी ये रिकवरी एजेंट्स कहलाया जाएगा। अगर इनके पास नहीं है तो ये कोई भी ऑथोराइज्ड कंपनी से नहीं है, कोई भी आरबीआई से लाइसेंस नहीं है, ठीक है। तो यहां पर बताया जा रहा है कि यहां पर इन लोगों के पास ये होना चाहिए, तभी ये रिकवरी एजेंट्स हो सकते हैं, तभी आप इनसे बात करना। डीआरए लाइसेंस कैसे इनको मिलता है आप लोगों को बताऊं, इनका जो भी है एडुकेशन लेवल होगा 12th पास होना चाहिए और साथ ही साथ जो है 100 घंटे का ट्रेनिंग जो है उनको मिलेगा, तभी ये लोग डीआरए लाइसेंस इनको मिलता है। अब मानो आप लोगों को बता दूं, जो भी एजेंट आप लोगों के पास आता है, कॉल करता है, वो ज्यादातर जो है चवन्नी छाप होता है और वो ज्यादातर जो है 10th fail होता है, ठीक है, या फिर वो ज्यादा से ज्यादा ऊपर नहीं जाता है। तो उन लोगों के बातों से पता चलता है भाई इन लोगों के पास कोई भी लाइसेंस होने वाला नहीं है, कोई भी डीआरए लाइसेंस नहीं होता है। अगर आप उनसे पूछो कि डीआरए लाइसेंस दिखाओ भाई, वो नहीं दिखा पाएगा क्योंकि उनके पास होगा ही नहीं, उनका क्वालिफिकेशन नहीं है, उनको मिलेगा कहां से, ठीक है। तो यहां पर जो सातवां पॉइंट है वो है no calls to contact list office friends. ये भी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट यहां पर गाइडलाइंस है कि आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट पे, आपके ऑफिस में आपके फ्रेंड्स को कॉल नहीं कर सकता, लेकिन ये लोग करता है। यहां पर गाइडलाइंस बताया है कर नहीं सकता, लेकिन यही चीज जो है वो लोग करता है, ठीक है। अब यहां पर लिखा है 8 नंबर में लिखा है कि no visit to office address, friends address और एनी अदर्स। आप लोगों को धमकी मिलता है कि आपके हम ऑफिस एड्रेस में चले जाएंगे, जहां पर आप काम करते हो वहां पर जाके हम ये सब चीजें बोल देंगे, तो वहां पर जाने का परमिशन ही नहीं है। आरबीआई ने यहां पर साफ तौर पे बता दिया है कि आपको वहां पर जाना ही नहीं है, ठीक है, मतलब एजेंट्स को जो है वो जा नहीं सकता। 9 नंबर का जो पॉइंट है यहां पर लिखा है home visit before call borrowers to inform their ID with all details. मतलब जब कोई भी रिकवरी एजेंट्स अगर आपके घर पे विजिट करने का बात आ रहा है, अगर आपको घर पे आने वाला है, तो आपको फोन करेगा। सबसे पहले फोन करके वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा कि मैं यहां पर आ रहा हूं, आपके घर पे इस वक्त आ रहा हूं, इतना लोग आ रहा हूं, मैं ये बोल रहा हूं, मैं ये बोल रहा हूं, मतलब सारा डिटेल्स उनको देना पड़ेगा, ठीक है। वो जो है फोन पे या फिर एसएमएस के थ्रू बताना ही पड़ेगा।
ज्यादातर जो है फोन पे करने के लिए बोला गया है, क्योंकि वहां पर कस्टमर जो बोल सकता है कि नहीं हम घर पे नहीं है तो आप अभी घर पे नहीं आ सकते, तो इस तरीके का बात जो है एसएमएस पे हो नहीं सकता, वो सिर्फ जो है फोन पे बोल देगा और वो चला आएगा घर पे। लेकिन यहाँ पर मैंडेटरी किया है कि फोन पे ही उनको बात करना है, तभी यहाँ पर होगा, ठीक है। ये borrower disagree to visit home address then no agent will visit home, borrowers will decide. तो यहाँ पर लिखा है कि अगर मानो बोरोवर डिसएग्री कर लिया, अगर उनको फोन करके बोलता है कि नहीं आपके घर पे हम जा रहे हैं, तो अगर बोरोवर बोल दिया नहीं मैं घर पे नहीं हूँ या फिर घर पे हूँ लेकिन मैं बाहर मीट करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर बोरोवर का बात यहाँ पर सबसे पहले माना जाएगा। आप लोगों को यहाँ पर प्रायोरिटी दिया गया है, आप लोगों को यहाँ पर जो भी ऑप्शंस मिल रहा है कि आप लोगों को खुद से जो है वहां पर अपॉर्चुनिटी मिल रहा है कि आप उनको बताएं कि हाँ मैं यहाँ पर नहीं हूं, आप डिसाइड करोगे कि मैं कहां पर मीट करना चाहता हूं, और उनको मानना भी पड़ेगा, ठीक है। 11 नंबर का पॉइंट है borrower personal information not to share with anyone, not even with family members also, जो कि ये लोग करता है। बोरोवर्स का जो भी पर्सनल इंफॉर्मेशन है, कितना लोन लिया है, कब लिया था, कितना अमाउंट था, सब कुछ जो भी इंफॉर्मेशन है वो किसी के साथ शेयर नहीं कर सकता, क्योंकि वो एक प्राइवेसी है। ना परिवार के लोगों के साथ कर सकता है, ना फ्रेंड्स के साथ, ना कोई कॉन्टैक्ट लिस्ट के साथ, लेकिन फिर भी ये लोग करता है, ठीक है। ये गाइडलाइंस जो कि 2024 में ये लागू हो चुका है स्ट्रिक्टली, ठीक है। उसके बाद 12 वाला पॉइंट जो है यहाँ पर 12 point, if any borrower feel wrong then they can take action police station और सिविल कोर्ट। यहां पर लिखा है कि अगर मानो कोई भी बोरोवर को लगता है कि हाँ उनके साथ गलत हो रहा है, एजेंट गलत कर रहा है, तो आप लोगों को जो है यहाँ पर स्ट्रिक्ट जो है एक ऑप्शन दिया गया है, एक अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पर आप लोगों के पास एक ऑप्शन है जो कि आप लोग कंप्लेंट कर सकते हो पुलिस स्टेशन में, आपके पास नियरेस्ट बाय पुलिस स्टेशन में जाके उन एजेंट के नाम पे कंप्लेंट कर सकते हो, या फिर उस कंपनी के नाम से कंप्लेंट कर सकते हो, या फिर आप लोग सिविल कोर्ट में जाके वहां पर केस फाइल कर सकते हो। ये जो है आप लोगों को एक अपॉर्चुनिटी दिया गया है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद जो 13 नंबर है, too much harassment ignore calls. अगर मानो बहुत ज्यादा हैरेसमेंट आपको किया जा रहा है तो आप लोगों को कॉल्स इग्नोर करना पड़ेगा। यहां पर ये आरबीआई खुद बोला है कि आप लोगों को अगर मानो बहुत ज्यादा हैरेसमेंट कर रहे कॉल के थ्रू, आप लोग फोन मत उठाओ। ये मैं नहीं बस बोल रहा हूं, ये आरबीआई खुद बोला है, ठीक है। अभी ये 14th number point जो यहाँ पर लिखा क्या है, EMI date fail then get 1 week extra time. मानो कि आप लोगों का डेट है ईएमआई देने का कि 2 तारीख को आपको पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है, आप पेमेंट नहीं कर पाए तो वहां पर चार्जेस जो है उसके बाद से ही लगाना चालू कर देता है। लेकिन यहां पर मानो आपको एक हफ्ते का टाइम चाहिए, आप पेमेंट कर दोगे, आपके पास पैसा नहीं है अभी, कुछ दिन बाद पैसा आएगा, सबका सैलरी जो है 1 तारीख को नहीं मिलता है या फिर 2 तारीख को नहीं मिलता है, किसी का लेट भी हो जाता है, पैसा अगर नहीं है तो कहां से पेमेंट करोगे, सैलरी आएगा तो पेमेंट कर दोगे। तो इसीलिए आप लोगों को एक हफ्ते का एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा, ऐसा जो है यहाँ पर बोला जा रहा है। उसके बाद से अगर कुछ भी होता है तो वहां पर चार्जेस लगा सकता है, लेकिन वो भी जो है वहां पर आरबीआई ने एक फिक्स्ड रेट बताया है कि उससे ज्यादा नहीं कर सकता, कोई भी पेनल्टी ऐसा नहीं लगाएगा कि वो अपने इनकम सोर्स जो है बना सके उसको थ्रू, ठीक है, ऐसा कर नहीं सकता। अब 15 जो नंबर है, जो लास्ट वाला नंबर है, उसमें लिखा है bank authorisation letter must, DRA licence must, ID card must, otherwise don't talk, they will ignore due to complaints, that's why they don't show anything. इसका मतलब क्या है कि यहां पर आरबीआई ने साफ तौर पे बताया है कि बैंक का ऑथराइजेशन लेटर जो है सबसे ज्यादा जरूरी है, क्योंकि बैंक भेज रहा है उन लोगों को, तो उनके पास एक ऑथराइजेशन लेटर होना चाहिए और वो जो है उनके पास होगा तभी आप उनसे बात करना। DRA licence होगा, होना चाहिए, ठीक है, आईडी कार्ड भी होना चाहिए, ये सब होना चाहिए, तभी आप उनसे एंटरटेन करना, आप उनसे बात करना, नहीं तो आप उनसे बात मत करना। क्योंकि ये लोग चाहते हैं कि भाई आप वीडियो, अभी के टाइम में क्या होता है कि आप लोग मेरे वीडियोस देख रहे हो, आप लोग जो है वीडियोस देखने के बाद आप लोगों को जो है थोड़ा सा साहस मिल रहा है, आप लोगों को नॉलेज मिल रहा है। इससे क्या हो रहा है, आप लोग वीडियो बना ले रहे हो, वीडियो करते करते बात कर रहे हो। कंपनी लोगों का जो भी है, जो भी एजेंट आपके घर पे आ रहा है, उनको दिक्कत हो रहा है। अगर मानो वो वीडियो चला जाता है किसी कंपनी के पास तो उनका नौकरी का सवाल है, नौकरी चला जाएगा। इसीलिए वो लोग क्या करते हैं कि आप लोगों को सही तरीके का डिटेल्स बताते नहीं है, डरते हैं बताने से जो है डरते हैं। इसके मतलब क्या होता है कि अगर मानो आपने कभी उसको वीडियो बनाकर पोस्ट कर दिया, किसी में दे दिया, तो उनका नौकरी चला जाएगा। अगर मानो वो नहीं दिखाता है तो अगर बदतमीजी भी करता है तो आप उनको प्रूफ नहीं दिखा पाओगे, वो डिनाई कर देगा, नहीं भाई ये हमारा आदमी नहीं है, ये हो ही नहीं सकता हमारा आदमी, ऐसा हम काम ही करते नहीं है। तो इस तरीके की चीजें जो यहाँ पर करते हैं। और ये जो 15 गाइडलाइंस मैंने आप लोगों को बताया कि ये आरबीआई के थ्रू आया है, जो कि कोई भी एनबीएफसी बोलिए, कोई भी बैंक बोलिए, फॉलो नहीं करता है। लेकिन आप लोगों को बता दूं, ये गाइडलाइंस अगर आया है, फॉलो नहीं कर रहा है, इसका मतलब क्या है, आप लोग इलीगल काम नहीं कर रहे हो, कर रहा है वो लोग गलत काम। यहां पर आरबीआई ने उनके ऊपर कुछ गाइडलाइंस निकाला है, आपके ऊपर कोई भी गाइडलाइंस नहीं है। यहां पर वो लोग कुछ गलत करता है तो आप लोग उसका जो है सही जवाब जरूर से जरूर दे सकते हो अपने तौर तरीकों से। कोई भी दिक्कत यहां पर होने वाला नहीं है, कोई भी एक्शन आपके ऊपर होने वाला नहीं है, ठीक है। तो ये चीज जो है आप लोगों को सही तरीके से अप्लाई करना होगा। ऐसा नहीं कि आप उनके ऊपर जो है फिजिकली कुछ हर्ट करो, ऐसा करना नहीं है। हाँ, अगर आप कुछ गलत करता है वो, तो आपके पास बहुत बड़ा जो है अपॉर्चुनिटीज है, बहुत ज्यादा जो है ऑप्शन है आपके पास, वो अप्लाई करोगे तो आप लोगों को कोई भी आपको डिस्टर्ब नहीं कर सकता, आप लोगों को हैरेसमेंट नहीं कर सकता। तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो से आप लोगों को सही तरीके का जानकारी मिल गया होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, और आप लोगों के मन के अंदर टोटली डर जो है खत्म हो गया होगा इस वीडियो देखने के बाद, ये वाला वीडियो देखने के बाद। तो तब तक के लिए चलते रहो, बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।